Hello and welcome dear student, स्वागत है आप सभी का। बच्चों, अब वो टाइम आ गया है कि आप सीरियस हो जाना है पढ़ाई को लेकर के, क्योंकि एग्ज़ाम कब है? फरवरी में। जो भी जितने भी बच्चे हैं, चाहे वो टेंथ के हों या ट्वेल्थ के हों, जो इस साल 2024 में बोर्ड एग्ज़ाम देना चाहते हैं और जिन्होंने कहीं स्टार्टिंग में सोचा था कि हमें इस साल टॉप करना है, टॉपर बनना है, लेकिन अभी तक उनकी कोई पढ़ाई नहीं हो पाई है। अक्टूबर का महीना भी अब धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है, लेकिन उनके समझ में नहीं आ रहा है कि ऐसा क्या करें कि हमारी जो पटरी पे गाड़ी है वो आ जाए। क्योंकि बच्चों क्या होता है ना कि हम कभी-कभी सोचते तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन करते रियलिटी में कुछ नहीं है। रीज़न ये होता है कि हमें पता नहीं होता है कि चीज़ें करनी कैसी हैं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में वो सारी चीज़ें बताऊंगी जिसको करके आप अभी से, यानी कि अक्टूबर मंथ से प्रैक्टिस करके इतने निपुण बन सकते हैं कि आप इस फरवरी एग्ज़ाम में फोड़ दो। मतलब 95% तो आप ऐसे ही लेकर के चले और टॉपर बन ही जाओ। तो बच्चों, सबसे पहली बात, कुछ बच्चे मुझसे ये पूछेंगे कि मैम अभी भी पाना पॉसिबल है क्या, क्योंकि अभी तो टाइम बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है आगे, अब तो अक्टूबर मंथ भी 10 तारीख बीत चुका है, क्या अब से भी पढ़ करके हम 95 ला सकते हैं? जो बिल्कुल भी ना पढ़ा हो, जो अभी तक भी ना पढ़ा हो, तो मैं उसको भी बोलूँगी कि हाँ ला सकते हैं, लेकिन उसकी शर्त बस इतनी है कि आपको अब से तो कम से कम सीरियस होना ही पड़ेगा। बच्चों, अगर आप अभी से सीरियस नहीं होगे और सिर्फ बातों को सुन लोगे ना, तो सिर्फ सुनने से कुछ नहीं हो पाएगा। आपको अब से क्या होना पड़ेगा, एकदम जम करके लग जाना है, डट करके लग जाना है, जिससे जो चीज़ें हैं वो आपके एकदम समझ में आ जाएं। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहली बात, ये वीडियो जो है वो टेंथ ट्वेल्थ के बोर्ड्स के बच्चों के लिए, चाहे वो कौन कोई सी भी बोर्ड के हों, कहीं किसी के भी स्टेट के भी हों। तो बच्चों, सबसे पहली बात, हमारे जो टेंथ के बच्चे या ट्वेल्थ के बच्चे हैं, आपको जानना ये ज़रूरी है कि आपका सिलेबस क्या है। आप अभी बैठिए, एक दिन लीजिए, अपने सारे सब्जेक्ट्स हैं, आप साइंस स्ट्रीम के हैं, आर्ट स्ट्रीम के हैं, कॉमर्स स्ट्रीम के हैं, ट्वेल्थ में हैं तो मैथ्स वाले हैं, बायोलॉजी वाले हैं, जो भी स्ट्रीम है आपका, आप सबसे पहले अपनी किताबें खोलिए और जो इंडेक्स होता है ना, जिसको आप कभी नहीं खोलते हैं, वो वाला पन्ना खोलिए और उसमें जो जो चैप्टर हैं उन चैप्टर्स के नाम लिखिए, क्योंकि उन चैप्टर से आपको पता चलेगा कि आपको स्ट्रैटेजी क्या करनी है, तैयारी क्या करनी है। बिना ये जाने कि आपका जो होता नहीं है प्रतिद्वंदी वो कैसा है, आप युद्ध लड़ने की रणनीति नहीं बना सकते हो। ठीक, आपको जानना पड़ेगा कि जिससे आप लड़ने जा रहे हो, जिससे आप इतना बड़ा हो, एक होता नहीं है युद्ध लड़ने जा रहे हो, बोर्ड एग्जाम युद्ध लड़ना ही तो होता है, तो वो जो करने जा रहे हो वो प्रतिद्वंदी कैसा है, उसमें क्या क्या है, तो जो सिलेबस है वो आपका अपोनेंट पार्टी ही है। आपको देखना पड़ेगा कि ऐसे कौन से चैप्टर हैं कि जो आपको पीछे छोड़ दे। आप अपना मनोबल स्ट्रांग रखिए, ठीक, मोटिवेटेड रहिए और सिलेबस एक जहाँ पे सारे सब्जेक्ट का नोट कर लीजिए, जो भी सब्जेक्ट्स हैं। अब ये नहीं कि हिंदी इंग्लिश भूल जाइए, बहुत बच्चे ऐसा करते हैं कि सारे सब्जेक्ट नोट कर लिया, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ बायो मतलब सारे सब्जेक्ट नोट कर लिए, लेकिन हिंदी इंग्लिश, इंग्लिश भी कुछ बच्चे नोट कर लेते हैं चलो, लेकिन हिंदी वो तो बच्चे भूल ही जाते हैं। कुछ बच्चों को एग्ज़ाम वाले दिन तक नहीं पता रहता है कि अरे उनके सिलेबस में आना क्या है। तो बच्चों ये वाली गलती मत करिए। आपको क्या करना है, सबसे पहले तो बुक उठानी है और देख लेना आपका सिलेबस क्या क्या है, आ क्या क्या चीज़ें रही हैं, क्योंकि जो पुराना वाला सिलेबस था वो अब चेंज हो चुका है। आप वीडियोस क्या करते हो, पुरानी वाली देखते हो, एक साल पुरानी वीडियो, डेढ़ साल पुरानी वीडियो, दो साल पुरानी, अरे उतना पुराना क्यों देख रहे हो भाई, नई वीडियो देखो, इस टाइम की रिसेंट अपलोडेड वीडियो देखो, क्योंकि वो क्या होंगी आपको अपडेटेड जानकारी देंगी। जितने मैं जो, जो भी वीडियो बनाती हूँ अपने चैनल पे, मेरी जो भी प्लेलिस्ट आप देखेंगे वो सारी रिसेंट की हैं, ठीक है। उसमें जो भी मैं आपको जो, जितने भी नॉलेज दे रही हूँ या जो भी बातें बता रही हूँ, जो सिलेबस का पढ़ा रही हूँ, वो सब अपडेटेड वर्जन पे है, ठीक। तो इसी तरीके से आप ऐसे टीचर से पढ़ो ना जो अपडेटेड नॉलेज दें, पुराने नॉलेज ना दें, क्योंकि आपका सिलेबस भी चेंज हो चुका है। अगला चीज़ क्या है, सब्जेक्ट का जो जितना भी चैप्टर है ना, उसका आप देखिए एक क्या करिए, स्ट्रैटेजी बनाइए, उसकी एक रणनीति तैयार कीजिए। मतलब चैप्टर की रणनीति कैसे तैयार करें, आप कुछ लोग पूछेंगे तो देखो क्या होता है कि हमारा जो दिमाग होता है वो दो तरीके से काम करता है। पहला ये कि एक होता है स्मार्ट वर्क और दूसरा वो करता है हार्ड वर्क। तो जो बच्चे हार्ड वर्क करते हैं वो क्या करते हैं, पूरा शुरू से लेके अंत तक एक एक चैप्टर पे बराबर मेहनत करें। मतलब कि अगर एक चैप्टर जो दस मार्क्स के आएँगे उसको भी अगर वो दस दिन दे रहे हैं, तो एक चैप्टर जो दो मार्क्स का आएगा उसको भी वो दस ही दिन दे रहे हैं। तो इतना क्यों कर रहे हो अपने ऊपर टॉर्चर, ये नहीं करना है। आपको देखना है कि कौन सा चैप्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और इंपॉर्टेंट कैसे देखना है, आपको ये देखना है कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसा कौन सा चैप्टर है जो बहुत ज़्यादा जिसमें से क्वेश्चन बन रहे हैं, ठीक है। ऐसा कौन सा चैप्टर है जिसमें से बहुत ज़्यादा सवाल उठते हैं या जिनका जो नंबर का अगर देखें क्राइटेरिया तो सबसे ज़्यादा उसी चैप्टर से सवाल बनते हैं। आपको अपने इंपॉर्टेंट चैप्टर की लिस्ट में उसको सबसे ऊपर लिख लेना है कि हाँ ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और उसी तरीके से उस चैप्टर में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं ना, ये आपको मेनली क्वेश्चन बैंक में मिल जाएँगे या फिर वो पी वाई क्यू वगैरह आप सॉल्व करोगे तो उसमें भी मिल जाएँगे। आपको क्या करना है कि इंपॉर्टेंट पॉइंट पे टिक मार्क कर लेना है कि हाँ ये ये इंपॉर्टेंट है, ये हर साल पूछता है, तो आपको वो सबसे पहले पढ़ना है। पढ़ना तो सब है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ें उनको पहले पढ़ना है उनको, ताकि आप अभी भी पढ़ लो और जब बाद में टाइम बचे तब भी पढ़ लो, ठीक। फिर उसके बाद से क्या आपको एक प्रॉपर टाइम टेबल बनाना है। टाइम टेबल, अब टाइम टेबल क्या कि मैं बता दूं? नहीं, मैं नहीं बता सकती। क्यों नहीं बता सकती? क्योंकि मैं आपके साथ नहीं रहती हूँ ना, तो मुझे ये नहीं पता है कि आपके स्कूल का टाइमिंग क्या है, आप कहाँ कितने बजे कोचिंग जाते हो, क्या टाइमिंग है आपके इधर उधर घूमने का, टहलने का, या फिर किस टाइम में आप फ्री होते हैं, किस टाइम में ज़्यादा शांति आपके घर में अवेलेबल होती है, ठीक। तो उस हिसाब को, उस टाइम को सेट करके आप खुद का पर्सनल टाइम टेबल बनाओ। टाइम टेबल बनाओ, उसमें रिवीजन को रेगुलर बेसिस पे रखो। और तो और जो एक होता है ना कि सेल्फ टेस्ट देना, या सेल्फ स्टडी करना, उस पर आप फोकस करो। जो हॉलीडेज़ के जो टाइम है, जो छुट्टी वाला जो टाइम है, उसमें आप क्या करो, सेल्फ स्टडी को डबल कर दो, ट्रिपल कर दो। ये नहीं कि आज छुट्टी मिल गई तो आज घूम लेते, ये सब नहीं करना है आपको, उसमें सेल्फ स्टडी में ज़्यादा टाइम देना है। चौथी बात ये कि अपनी हेल्थ को प्रायोरिटी देना है। हेल्थ को प्रायोरिटी क्यों देना है मैम? अरे बच्चे, अगर आप तबीयत ही नहीं सही करोगे तो एग्ज़ाम कैसे दे पाओगे? और अगर आपकी तबीयत ही बिगड़ जाएगी तो सोचो उस तबीयत बिगड़ने से भी तो आपका टाइम वेस्ट होगा ना। तो आपको ये सब चीज़ें नहीं होने देनी है, आपको सब कुछ देख करके चलना है, आपको अपने आप को भी देख करके चलना है, ठीक। तो हेल्थ नहीं बिगड़ने देना है। अब देखो चैप्टर की तैयारी कैसे करनी है, इसके लिए मैं अब जो बताने जा रही हूँ उसको फॉलो करना है बस। कोई भी चैप्टर आप उठा रहे हो, आपको बोरिंग लग रही है, कुछ मत करो, सिर्फ पढ़ना नहीं है आपको। उसके लिए जो एक नोट्स होता है ना, नोट्स, एक कॉपी उठाओ जो सिर्फ आपकी कॉपी हो, जिससे आप पढ़ते हो, ना कोई स्कूल की हो ना कोचिंग की हो, आप अपनी सिंपल कॉपी उठाओ, आप कोई टॉपिक पढ़ रहे हो उससे रिलेटेड छोटे छोटे पॉइंट लिखते चलो। जैसे मान लो आप जीवन परिचय लिख रहे हो तो पूरा जीवन परिचय नहीं, जन्म स्थान लिख दो, सन लिख दो जिसमें वो पैदा हुए थे, मृत्यु जिस सन में हुई थी वो लिख दो, जो उनकी रचनाएं थी वो वो आप लिख दो, फिर उसके बाद से जहाँ जो पुरस्कार मिले, जो उन्होंने कृतियाँ की वो सब लिख दो। तो ये पॉइंट में लिख दो, आपको वो चीज़ तैयार, ठीक। अब जैसे मान लो कि आप कुछ वो तैयार, हाँ लेटर तैयार कर रहे हो तो उसका एक फॉर्मेट होता है वो लिख लो, ठीक। तो ऐसे ऐसे चीज़ें आप तैयार करोगे ना, मैथ्स रिवाइज कर रहे हो तो ठीक है, मैथ्स आप फॉर्मूला वो तो लगा रहे हो तो, तो मैथ्स तो लगता ही है, वो तो सॉल्व करने पे ही होता है, उसमें तो लिखना ही पड़ता है। अगर आप साइंस पढ़ रहे हो तो साइंस के लिए देखो, बायो पढ़ रहे हो तो सिर्फ रटो मत, बायो केमिस्ट्री पढ़ रहे हो तो सिर्फ रटो मत, वो जो पढ़ रहे हो ना कॉन्सेप्ट उसको अच्छे से समझो, फिर कॉपी में नोट करो। बायो है तो डायग्राम बनाओ, केमिस्ट्री है तो केमिकल इक्वेशंस बनाओ, पीरियोडिक टेबल लर्न करो, ये सब चीज़ें आप करो। इससे क्या होगा, आपका प्रिपरेशन एकदम बूस्ट कर जाएगा। अब मैथ्स के लिए, मैथ्स में ऐसे बच्चे जिन्होंने अब तक कोई भी तैयारी नहीं करी है बच्चों, और जिनको लग रहा है कि ये एग्ज़ाम तो नहीं निकल पाएगा, मैथ्स का बैक ही लग जाएगी, उनके लिए हमारे पास है टॉप फिफ्टी स्टूडेंट बैच। इसमें आपको जो जो बेनिफिट मिलेंगे बच्चों ना, यहाँ पे आपका मेंशन किया गया है डिस्क्रिप्शन में। अब देखिए इस ब, इस बैच का खास बात ये है कि अगर आप इसमें इनरोल होते हो और अभी तक भी आपने कुछ नहीं पढ़ा है, तभी ये बैच आपके साथ आपके पूरे board exam तक रहेगा, पूरे हर तरीके से सहायता करेगा। और अगर आपको वीडियो डेमो देखना है कि कैसी पढ़ाई होती है, क्या स्टाफ है, कैसे क्या चलता है, तो ये जो नंबर आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, इस पे आप व्हाट्सअप कर सकते हो डेमो लिख करके, या फिर आप डायरेक्ट कॉल कर सकते हो। तो हमारी जो टीम है वो आपको इससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होगा वो प्रोवाइड करवा देगी बच्चों, ठीक है। अब बढ़ते हैं हमारे मेन टॉपिक कि आपको स्टडी टाइप क्या करनी है। तो स्टडी टाइप आपको करनी है बच्चा स्मार्ट स्टडी, हार्ड स्टडी नहीं कर पाएंगे अब आप लोग, ठीक। हार्ड स्टडी बहुत ज़्यादा लोग करते भी है लेकिन रिजल्ट वैसा नहीं मिलता। आपको स्मार्ट स्टडी करनी है, चैप्टर्स ढूंढिए जो इम्पोर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, फिर उसके बाद से P Y Q, question bank, unsolve, ये सब आप रेगुलर बेसिस पे करते रहिए। और मॉडल पेपर आप तब सॉल्व करिएगा जब आपका सिलेबस लगभग लगभग 90% कंप्लीट हो गया रहे, ठीक है। शुरू में सॉल्व करने से कोई बेनिफिट नहीं होगा, शुरू में सॉल्व करेंगे तो आपको थोड़ा कन्फ्यूजन भी क्रिएट होगा और आप डीमोटिवेट भी हो जाएंगे।
बच्चों, ये सारी वो टेक्निक्स थी और ट्रिक्स थी जिसको यूज़ करके आप अपने board exam में 95% जो सिक्योर करने का सपना है ना उसको पूरा कर सकते हो। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करिएगा। Thank you so much.